Hello, welcome back to my channel. आज हम करेंगे CTET के पेपर को डिस्कस, और ये अभी हुआ था हमारा थर्टी फर्स्ट को, तो इसको डिस्कस करते हैं। और मैंने आपको पियाजे की थ्योरी जो कराई थी, तो आप देखना कि उसमें से कितने क्वेश्चंस इसमें आए हुए थे। अगर आप लोगों ने मेरी वो थ्योरी को अच्छे से सुना होगा, पढ़ा होगा, तो वो आपके तीन या चार क्वेश्चंस जो आए हुए थे वो आपको आपके करेक्ट हो जाएंगे। तो देखते हैं कि हमारा वो डिस्कशन पियाजे की थ्योरी का कितना हेल्पफुल रहा है CTET के एग्ज़ाम में। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। In order to address learners from diverse backgrounds a teacher should, मतलब विविध पृष्ठभूमियों के अधिगमकर्ताओं को संबोधित करने हेतु एक अध्यापक को, जो डाइवर्स बैकग्राउंड से जो बच्चे आते हैं, क्या उनको एक ही तरीके से पढ़ाना चाहिए या फिर उनको अलग-अलग तरीके से पढ़ाना चाहिए। मानिए डाइवर्स बैकग्राउंड से मतलब है कि कोई डिफरेंट कल्चर से आया होगा, किसी का अलग रिलीजन होगा, हो सकता है वो बच्चा थोड़ा स्लो लर्नर हो। तो जो डाइवर्स बैकग्राउंड से जो बच्चे आते हैं तो उनको किस तरीके से टीचर को पढ़ाना चाहिए। ऑप्शंस में से देखते हैं कि कौन सा होगा। Use standardize assessment for all, कि एक ही तरीके का असेसमेंट सभी बच्चों के लिए करना, तो ये गलत है, क्योंकि सब बच्चे अपनी डिफरेंट क्वालिटीज़ के साथ होते हैं। ठीक है, कोई हो सकता है कोई स्लो लर्नर होगा, कोई हो सकता है वो डिफरेंट कल्चर से हो, जो मैम जो भी एग्जाम्पल मैम उनके सामने सेट कर रही है बच्चे को समझ नहीं आए क्योंकि वो डिफरेंट कल्चर से है, डिफरेंट रिलीजन से है, अलग-अलग स्टेट से आए हुए बच्चे हो सकते हैं। एक सामान्य रूप से बच्चों को नहीं लेना चाहिए, मतलब एक ही तरीके से बच्चों को नहीं पढ़ाना चाहिए। इंडिविजुअलाइज्ड असेसमेंट करना है, स्टैंडर्डाइज नहीं करना है, इंडिविजुअलाइज्ड करना है कि सब जो बच्चा है उसके अकॉर्डिंग हमें बच्चों को कराना है, उसी के हिसाब से हमें उनको एग्जाम्पल सेट करने हैं। आज की जो एजुकेशन है वो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन है, ना कि टीचर सेंटर्ड एजुकेशन। तो टीचर को इस तरीके से अपनी लर्निंग को इतना इफ़ेक्टिव करना है ताकि बच्चे को चीज़ें समझ में आए, और चाहे बच्चों के हिसाब से हमें एग्जाम्पल देना है जो बच्चे अपनी रियल लाइफ में जो फील करते हैं या फिर जो उनके साथ हुआ होता है, तो हमें उस तरीके के एग्जाम्पल्स को सेट करना है। Use standardize assessment for all, तो ये नहीं करना है हमें। Use statement that strengthen negative stereotypes, मतलब ऐसे कथनों का इस्तेमाल करना चाहिए जो नकारात्मक रूढ़िबद्ध धारणाओं को मजबूत करें, तो ये बिल्कुल गलत है। स्टीरियोटाइप को तो हमें बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं करना है। स्टीरियोटाइप का मतलब होता है कि ये काम बच्चों लड़कों का बटा हुआ है तो वो लड़कियों का, जैसे कि लड़कियां बाहर सामान लेने नहीं जाती, लड़कियों को हमेशा अक्सर देखा होगा कि वो घर में ही अपना काम वाम कर रही होती हैं। जो छोटे बच्चों की बुक्स होती हैं, आपने उसमें देखा होगा कि जो डायग्राम्स बने हुए होते हैं उसमें मम्मी किचन में खाना बना रही होती है, वहीं पे उनकी जो बेटी होती है वो हेल्प कर रही होती है, लड़का बाहर खेल रहा होता है, पापा न्यूज़पेपर पढ़ रहे होते हैं। तो ये क्या है, ये स्टीरियोटाइप है कि उन्होंने भी एक डायग्राम ऐसा सेट कर दिया बच्चों के कि लड़के तो बाहर के हैं, या फिर हम कह देते हैं कि तुम लड़कियों की तरह क्यों रो रहे हो, तो क्या काम लड़कियों का ही रोना है, तो ये क्या है, ये स्टीरियोटाइप है। तो हमें इस चीज़ को बढ़ावा नहीं देना है। नेक्स्ट आता है avoid talking about aspects related to diversity, मतलब विविधता संबंधी मुद्दों पर बातचीत टालनी चाहिए। हमें किसी भी चीज़ में अवॉइड तो करना ही नहीं है, हमें बात करनी चाहिए डाइवर्सिटी पे, ताकि अगर दो बच्चे डिफरेंट कल्चर से हैं तो एक बच्चा दूसरे के कल्चर को समझ पाए। तो हमें अवॉइड नहीं करना है, हमें उस चीज़ के ऊपर बात करनी है। तो जहाँ पे अवॉइड जैसी चीज़ें आ जाती है तो वो तो हमें करना ही नहीं है। नेक्स्ट आता है draw example for diverse settings, मतलब हमें इस तरीके से एग्जाम्पल सेटिंग सेट करने हैं ताकि सभी बच्चों को वो हेल्पफुल रहे, चाहे डाइवर्स क्लास में हेल्पफुल रहे, मतलब जो चाहे बच्चा अलग रिलीजन से क्यों ना हो उसको भी वो एग्जाम्पल समझ में आएगा। तो हमें डाइवर्स सेटिंग्स के हिसाब से हमें एग्जाम्पल सेट करने हैं। तो ये बिल्कुल ठीक है कि विविध विन्यासों से उदाहरण लेने चाहिए, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ों के उदाहरण देने चाहिए, ये नहीं कि एक ही एग्जाम्पल हमने दे दिया है, या इस तरीके का एग्जाम्पल क्रिएट करना है ताकि वो बच्चा भी समझ पाए। तो हमारा इसमें जो एग्जाम आता है, जो करेक्ट आंसर है वो फोर्थ है, draw example from diverse settings. Next question आता है, समस्या समाधान क्षमताओं को किस प्रकार सुसाध्य किया जाता है, किस तरीके से फैसिलिटेट किया जाता है। तो आएगा, इसके ऑप्शंस देखते हैं। सेकंड है जनरेटिंग फियर अमंग स्टूडेंट्स, विद्यार्थियों में डर की भावना पैदा करना, ये तो बिल्कुल ही गलत है, हमें बच्चों के अंदर कोई डर की भावना पैदा नहीं करनी है। जहाँ भी इस तरीके का वर्ड आ जाता है फियर लाइक, तो हमें इन सब चीज़ों को नहीं करना है। जैसे थंब रूल है, जहाँ भी बच्चों में ऐसी भावना जनरेट होगी बच्चा कहाँ से चीज़ों को सीख पाएगा, तो हमें इस तरीके की चीज़ें नहीं करना है, या हमें किसी भी बच्चे को अवॉइड नहीं कर सकते। तो जब भी आप ऑप्शन में इस तरीके की चीज़ें देखोगे तो ये तो पहले ही कट जानी चाहिए। नेक्स्ट आता है focusing on drill and practice, ये कहीं ना कहीं हमारी रोट लर्निंग को बढ़ावा देता है, तो हमें ये इतना नहीं करना है। नेक्स्ट आता है समस्याओं के हल हेतु अटल प्रक्रिया के इस्तेमाल को बढ़ावा देना, encouraging fixed process of solving the problems. हमें कभी भी कोई फिक्स्ड प्रोसेस नहीं रखना है, लर्निंग में कभी कोई फिक्स्ड प्रोसेस होता ही नहीं है, डिफरेंट पैटर्न से बच्चे सीख रहे होते हैं, ठीक है, ट्रायल एंड एरर मेथड का यूज़ करके बच्चे सीख रहे होते हैं, तो ये चीज़ गलत है। तो हमारा फर्स्ट आंसर ठीक है। समरूपों के इस्तेमालों को बढ़ावा देना, मतलब एनकरेजिंग यूज़ ऑफ एनालॉगीज़, तो ये हमारा करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आता है in order to address the needs of students who are facing learning difficulties a teacher should not.
कि टीचर को क्या नहीं करना चाहिए, मतलब है अधिगम कठिनाइयों से जूझते छात्रों की ज़रूरतों को संबोधित करने के लिए एक अध्यापक को क्या नहीं करना चाहिए। क्या करना चाहिए वो आप हटा देंगे तो जो आंसर है नहीं है वो आंसर हमें मिल जाएगा। ऑप्शंस देखते हैं। Do do individualised educational planning, मतलब व्यक्तिगत शैक्षिक योजना बनाना, ये बिल्कुल ठीक है, टीचर को ये चीज़ करना चाहिए। हर एक बच्चे अलग अलग क्वालिटीज़ के साथ आता है, हो सकता है कि वो बच्चा स्लो लर्नर है, कोई हो सकता है वो फास्ट लर्नर है। तो जो स्लो लर्नर बच्चा है उसको हमें अलग तरीके से पढ़ाना होगा ताकि उस बच्चे को वो चीज़ें बहुत अच्छे से समझ आए, और फास्ट लर्नर को अलग तरीके से कराना होगा, लेकिन एक ही क्लासरूम में, ये नहीं है कि हम उनको क्लासरूम भी अलग अलग डिवाइड करें। तो इंडिविजुअलाइज्ड करना है, मतलब हर एक बच्चे के ऊपर ध्यान टीचर का जाए और उस तरीके से बच्चे को पढ़ाना है। तो हमें इंडिविजुअलाइज्ड एजुकेशन, तो हमें व्यक्तिगत शैक्षिक योजना बनाना है। नेक्स्ट आता है practice rigid structure for pedagogy and assessment, मतलब शिक्षा शास्त्र और आकलन की जटिल संरचनाओं का प्रयोग करना। ये बिल्कुल गलत है कि हमें कहीं भी ऐसा रिजिड स्ट्रक्चर नहीं रखना है, तो ये बिल्कुल गलत है, तो इसका आंसर ये होना होगा। लेकिन नेक्स्ट ऑप्शंस देखते हैं। Use multiple audio visual aids, मतलब द्रव्य श्रव्य सामग्रियों का इस्तेमाल करना, कि हमें बहुत सारी ऐसी एड्स का यूज़ करना चाहिए ताकि बच्चों को समझ में आए, तो ये तो करना ही चाहिए। नेक्स्ट आता है यूज़ कंस्ट्रक्टिविस्ट पेडागोजिकल अप्रोचेस, हमें इस तरीके की अप्रोचेस का यूज़ करना चाहिए ताकि बच्चे खुद कंस्ट्रक्ट करके सीखें, मतलब बच्चे यहाँ पे एक्टिव लर्नर होते हैं। तो जो हमने पियाजे की थ्योरी में भी पढ़ा था कि बच्चे यहाँ पे एक्टिव लर्नर होंगे, तो हमें इस तरीके से कराना है। तो हमारा इसमें आंसर आता है सेकंड। नेक्स्ट आता है dash is the primary identifying feature of creativity, मतलब सृजनात्मकता की पहचान का, का प्रमुख लक्षण क्या है। अब ये है क्या, पहले मैं इससे एक एग्जाम्पल क्रिएट करती हूँ। इसका आंसर डाइवर्जेंट थिंकिंग है, लेकिन मैं कन, इसका एक और आता है कन्वर्जेंट थिंकिंग और एक आता है डाइवर्जेंट थिंकिंग। इन दोनों के बारे में मैं बताती हूँ आपको। कन्वर्जेंट जो थिंकिंग होता है आ, उसका एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। जैसे मैंने आपसे पूछा पियाजे की थ्योरी की जो स्टेजेस हैं, पियाजे की हमने जो थ्योरी पढ़ी थी उसमें जो चार स्टेजेस दी थी उसने, तो जो फर्स्ट स्टेज थी उसका नाम क्या था, तो आप सब बता दोगे कि उसका नाम सेंसरी मोटर स्टेज था, ठीक है। ये कन्वर्जेंट थिंकिंग का एग्जाम्पल है कि आप किसी भी बच्चे से पूछोगे तो आंसर सेम होगा। लेकिन डाइवर्जेंट थिंकिंग का एग्जाम्पल मैं आपको बताती हूँ। डाइवर्जेंट थिंकिंग का मतलब होता है सबके डिफरेंट डिफरेंट व्यूज़ होना।
मैं पूछती हूँ आपसे कि जो पियाजे की थ्योरी की फर्स्ट स्टेज का नाम सेंसरी मोटर स्टेज ही क्यों रखा गया? तो सब बच्चे अपना डिफरेंट व्यूज़ बताएंगे कि बच्चे के अलग अलग क्या व्यूज़ हैं उस चीज़ पे। तो यहाँ पे क्या है, डाइवर्जेंट थिंकिंग, बच्चे यहाँ अपना खुद इसमें एक्टिव लर्नर होते हैं। दूसरी बात, अपने व्यूज़ वो दूसरों तक व्यक्त करते हैं, तो ये होता है डाइवर्जेंट। और सब बच्चों का अलग अलग व्यूज़ होंगे, अलग अलग उन्होंने आंसर्स लिखा होगा। या हम कहते हैं 1947 का जो विद्रोह हुआ था उसके क्या कारण थे, तो सब बच्चे अपना अलग अलग करेंगे, तो वो डाइवर्जेंट थिंकिंग आता है। तो जो क्रिएटिविटी होती है वो कन्वर्जेंट थिंकिंग से नहीं होती है, वो डाइवर्जेंट थिंकिंग से होती है, तो ये सही है। फर्स्ट ऑप्शन है हाइपर एक्टिव। हाइपर एक्टिविटी बच्चे वो होते हैं जो एक जगह टिक के नहीं बैठते क्लास में, इधर उधर मचलते ही रहते हैं, दूसरों को भी डिस्टर्ब कर रहे होते हैं। लेक्चर के बीच में ही टीचर पढ़ा रही है, बच्चा उठ के दूसरे बेंच पे शिफ्ट हो जाता है, फिर उसको परेशान कर रहा होता है, वो होते हैं हाइपर एक्टिविटी वाले बच्चे। इनअटेंटिवनेस मतलब असतर्कता। नेक्स्ट आता है लो कॉम्प्रीहेंशन, मतलब कि कम बौद्धिक स्तर वाले जो बच्चे होते हैं वो, तो ये तो है ही नहीं बिल्कुल भी। अगर बच्चा क्रिएटिव है तो वो डाइवर्जेंट थिंकिंग से होगा, तो ये हमारा बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम, फिफ्थ क्वेश्चन ये है which of the following is most effective mode of teaching learning. सबसे इफेक्टिव मोड क्या है बच्चों को पढ़ाने का? निम्न में से अध्यापन अधिगम का सबसे प्रभावशाली माध्यम कौन सा है? तो फर्स्ट आता है ऑब्जर्वेशन विदाउट एनालिसिस, बिना विश्लेषण के अगर हम अवलोकन कर रहे हैं तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। नेक्स्ट आता है इमिटेशन एंड रिपीटेशन, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है, नकल करना और दोहराना, वापस ये रोट लर्निंग को बढ़ावा दे रहा है। नेक्स्ट आता है रोट मेमोराइजेशन ऑफ कंटेंट, मतलब विषय वस्तु को यंत्रवत याद करना, रिपीट करना, याद करना, रटना उसको, तो वो तो बिल्कुल भी गलत, बिल्कुल ही गलत है। नेक्स्ट आता है exploration of relationship between concept, मतलब संकल्पनाओं के बीच संबंध खोजना, तो ये बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट आता है a teacher should analyse the various error made by students on a given task because, एक अध्यापिका को दिए गए कार्यकलाप में छात्रों की विभिन्न त्रुटियों का विश्लेषण करना चाहिए क्योंकि, क्यों करना चाहिए? इसके आधार पर वह ज़्यादा त्रुटियां करने वाले छात्रों को दूसरों छात्रों से अलग कर सकती है। तो ये बिल्कुल गलत है, हमें बच्चों को सेग्रीगेट नहीं करना है। सेग्रीगेट वाला ऑप्शन देखते ही कैंसिल कर देना, क्योंकि ये हमें नहीं करनी होती है। बच्चों को किसी भी चीज़ के आधार पर हम उनको अलग नहीं कर सकते। नेक्स्ट आता है अधिगम केवल त्रुटियों के शोधन पर निर्भर है।
ठीक है, लर्निंग जो है आ, हम देखते हैं कि उसमें बच्चे का क्या एरर आ रहा है, हम इस वजह से भी देखते हैं, लेकिन पूरा बेस जिसके ऊपर नहीं है तो ये गलत है। नेक्स्ट आता है इसके आधार पर वह दंड की मात्रा निर्धारित कर सकते हैं, तो हमें कभी बच्चे को पनिशमेंट तो देनी ही नहीं है, तो ये बिल्कुल ही गलत है। नेक्स्ट आता है त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए एक अर्थपूर्ण है। जब हमें ये पता चलेगा कि ये बच्चा, अगर हमने कोई चीज़ बच्चे को पढ़ाई है और बच्चा ये एरर कर रहा है, तो हम क्या करेंगे, उसमें अपने खुद के प्रोसेस को हम अपने पढ़ाने के तरीके में चेंज लाएंगे ताकि वो बच्चा अच्छे से कर सके। तो ये ये त्रुटियों की समझ अध्यापन अधिगम प्रक्रिया के लिए अर्थपूर्ण है, ठीक है, कि हमने कहाँ गलती की है, तो ये चीज़ आती है हमारी। तो fourth option is correct. Next आता है motivation to learn can be sustained by, अधिगम की अभिप्रेरणा को किस प्रकार कायम रखा जा सकता है। मोटिवेशन किस तरीके से, तो दो तरीके के मोटिवेशन होते हैं, एक इंट्रिंसिक और एक होता है एक्सट्रिंसिक। इंट्रिंसिक होता है जिसमें बच्चा खुद कर करने की इच्छा रखता है, उसको कहीं से बाहर से कोई मोटिवेट नहीं करता, वो खुद इतना मोटिवेटेड होता है कि मुझे ये चीज़ करनी है। एक्सट्रिंसिक होते हैं कि अगर अब की बार तुम क्लास में फ़र्स्ट आए तो मैं तेरे को साइकिल दिलाऊंगा, तो ये क्या होता है, ये हमारा एक्सट्रिंसिक होता है कि उसको बाहर से मोटिवेट किया जा रहा है, वो साइकिल लेने की वजह से फर्स्ट आ जाएगा, ठीक है, उसको वो चीज़ चाहिए इसलिए वो फर्स्ट आएगा। तो ऑप्शंस देखते हैं। बच्चों को बहुत आसान क्रियाकलाप देकर, तो हमें बच्चों को अंडर एस्टिमेट नहीं करना है, हम आसान उनको प्रक्रिया नहीं दे सकते, बच्चे इसमें बोर हो बोर हो जाएंगे, तो ये हमें चीज़ें नहीं करनी है। दूसरा है फोकसिंग ऑन रोट मेमोराइजेशन, तो ये तो बिल्कुल नहीं करना है, तो ये तो देखते ही अलग हो जाता है। नेक्स्ट आता है बच्चे को दंड देकर, पनिशिंग द चाइल्ड, तो ये भी नहीं करना है हमें। नेक्स्ट आता है प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर, focusing on mastery oriented goals, यहाँ पे जो लर्निंग होगी वो बहुत अच्छी होगी, तो ये चीज़ है। तो फोर्थ का आता है प्रवीणता अभिमुखी लक्ष्यों पर जोर देकर। नेक्स्ट आता है शेम एंड फिर डैश, शर्मिंदगी क्या है, तो हमें इस तरीके की चीज़ें बच्चों के साथ नहीं करनी है। तो इसके ऑप्शंस देख लेते हैं। बच्चों को अधिगम हेतु अभिप्रेरित करने के लिए बहुत प्रभावशाली है, बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि बच्चे इससे डीमोटिवेट होंगे और बच्चों का आ, कहते हैं कि अगर बच्चा किसी एक चीज़ में फ़ेल हो जाता है और फिर सब उसको ताने दे रहे होते हैं, तो बच्चा इतना ज़्यादा डीमोटिवेट होता है कि मैं इसी लायक हूँ या मैं नहीं कर सकता। तो हमें इस तरीके की चीज़ें बच्चों के साथ नहीं करनी है। सेकंड आता है शेम के भाव को अध्यापन अधिगम प्रक्रिया में एक बारंबार पैदा करना चाहिए, मतलब कि हमेशा रिपीट करनी चाहिए फ्रिक्वेंटली चीज़ों को, मतलब शर्मिंदगी बच्चों को देनी चाहिए, तो ये बिल्कुल ही गलत है, हमें नहीं करना है।
शर्मिंदगी का संज्ञान से कोई संबंध नहीं है, बिल्कुल है। अगर बच्चे को शेम फील होता है तो उसके कॉग्निटिव डेवलपमेंट पे उसके असर पड़ता है, उसके माइंड पर असर पड़ता है उस चीज़ का, तो हमें ये तो बिल्कुल ही गलत है। नेक्स्ट आता है का संज्ञान पर नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, तो ये है कि उसके बच्चे के संज्ञान पर उसका नकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है, तो fourth is a right option. Next करते हैं हम, Constructivist view of learning suggest that children dash construction of their own knowledge. अधिगम का संरचनात्मक विचार यह सुझाव देता है कि ज्ञान की संरचना में, जब हमने बताया था कि बच्चा जो कंस्ट्रक्टिविस्ट पियाजे की थ्योरी में हमने किया था कि बच्चे अपने ज्ञान का निर्माण स्वयं करता है, तो उसमें बच्चा क्या होता है, प्ले एन एक्टिव रोल, मतलब बच्चा इसमें सक्रिय भूमिका निभाता है, तो ये आता है प्ले एन एक्टिव रोल, तो ये इम्पॉर्टेंट था और ये मैंने आपको बताया भी था। इन्होंने कहा बच्चे पूर्ण रूप से पाठ्य पुस्तकों पर निर्भर रहते हैं, कभी नहीं, कभी पूर्ण रूप से निर्भर नहीं रहना, वो बच्चों के लिए एक वर्क बुक की तरह होती है पाठ्य पुस्तकें। नेक्स्ट आता है बच्चों की कोई भूमिका नहीं होती, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। नेक्स्ट आता है बच्चे पूर्ण रूप से वयस्कों पर निर्भर रहते हैं, पूर्ण रूप से नहीं रहते हैं, रहते हैं वो निर्भर, बहुत सारी चीज़ें वो सीखते हैं उनसे, लेकिन पूर्ण रूप से उनके ऊपर निर्भर नहीं रहते, तो ये चीज़ गलत है। तो इसका सबसे अच्छा जो है वो है play an active role in. Next आता है which of the following belief is good for learning. अधिगम के लिए निम्न में से कौन सी धारणा उपयुक्त है? तो देखते हैं इसका। फर्स्ट है प्रयासों से कोई फ़र्क नहीं पड़ता, तो ये बिल्कुल ही गलत है। अगर हम प्रयास करेंगे, अपने एफर्ट्स डालेंगे तो ज़रूर फ़र्क पड़ेगा। नेक्स्ट आता है असफलता अनियंत्रित है, फेलियर जो है वो अनकंट्रोलेबल है। अगर हमें पता है कि ये बच्चा फेल क्यों हो रहा है, उसके पीछे क्या रीज़न है, तो हम उस चीज़ को हटाने की कोशिश करेंगे। हम अपने लर्निंग जो हमारी स्किल्स हैं उनमें चेंज करेंगे ताकि बच्चे अच्छे से समझ पाए। तो तो ये भी गलत है। नेक्स्ट आता है योग्यता सुधार्य है, एबिलिटी इज़ इम्प्रूवेबल, मतलब कि अधिगम को चेंज भी किया जा सकता है और सुधारा भी जा सकता है, तो ये बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट आता है योग्यता अटल है, तो ये कोई भी चीज़ कभी फिक्स्ड नहीं रहती है और लर्निंग प्रोसेस में तो बिल्कुल भी नहीं, तो ये चीज़ गलत है। तो सही जो आंसर है वो है ability is improvable. Next question है निम्न में से कौन सी परिपाटी विद्यार्थियों में संकल्पनात्मक समझ में बढ़ोतरी करने में सहायक होती है? कि बच्चों में कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग बढ़ाने के लिए इनमें से कौन सी चीज़ सहायक होगी? पहला है फ्रीक्वेंट एग्जामिनेशन, मतलब बार बार परीक्षाएं लेना, तो इससे कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं बनेगी बच्चों की। नेक्स्ट आता है इंक्वायरी एंड डायलॉग मेथड, ये ये अच्छा मेथड है, इसमें बच्चे अपनी व्यूज़ दूसरों तक व्यक्त कर पाएंगे।
एक दूसरे के व्यूज़ों को समझ पाएंगे और डिबेट वगैरह होगी बच्चों में, तो और इसमें बच्चा एक्टिव लर्नर होगा। नेक्स्ट आता है कंपटीशन, तो इस चीज़ को नहीं करते हैं हम, प्रतिस्पर्धाओं को। नेक्स्ट है टेक्स्ट बुक सेंट्रिक पैडागोजी, तो पाठ्य पुस्तक केंद्रित शिक्षा शास्त्र जो सबसे अच्छा मेथड है वो है अन्वेषण और संवाद, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग के लिए। It is difficult for children to learn when, बच्चों को सीखने में कठिनाई होती है जब, कब होती है बच्चों को सीखने में कठिनाई? अधिगम सम, अधिगम सामाजिक संदर्भ में हो, लर्निंग इज़ सोशली कॉन्टेक्चुअलाइज्ड, तो ये तो बिल्कुल ठीक है, बच्चे का होना चाहिए, तो इसमें तो कोई कठिनाई नहीं होगी। बच्चे अपने समाज से बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं, समाज समाज के साथ इंटरेक्ट करके बहुत सारी चीज़ों को आ, सीखते हैं, तो ये तो बिल्कुल ही मान्य नहीं है। नेक्स्ट आता है contact and represented through multiple ways, तो बच्चों को विभिन्न तरीके से बच्चों को पढ़ाना चाहिए, तो ये बिल्कुल ठीक है। मल्टीपल वेज़ का यूज़ करके ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल करके बच्चों को पढ़ाना चाहिए, तो ये बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट आता है सूचना अलग अलग टुकड़ों में प्रस्तुत की जाए। और फोर्थ है वो आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हूँ। अगर बच्चा इंट्रिंसिकली अगर मोटिवेटेड होगा तो बच्चा बहुत अच्छे से सीखेगा, तो ये भी नहीं है तो सब तो सही वाले तो सारे हट गए, तो गलत क्या है थर्ड, अपने आप ही आंसर मिल गया है। ठीक है, हमें कभी भी अगर कोई चीज़ अलग अलग टुकड़ों में मिलेगी तो उससे हमारी अच्छी लर्निंग नहीं होगी। और थर्ड जो है इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आता है best state of learning is, अधिगम की सर्वोत्तम अवस्था कौन सी है जहाँ पे बच्चे बहुत अच्छे से सीख पाते हैं? तो है संतुलित उत्तेजना, कोई भय नहीं, तो ये बिल्कुल ठीक है। जहाँ पे उत्तेजना जो अराउजल्स हो रहे हैं वो भी संतुलित हो, ना ज़्यादा हो ना कम हो, और कोई डर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट आता है कोई उत्तेजना नहीं कोई भय नहीं, तो ये तो बिल्कुल ही गलत है। ठीक है, अगर बच्चे के अंदर अराउजल ही नहीं होगा तो वो लर्निंग कहाँ से होगी। और कोई भय नहीं, तो ये नो फियर तो ठीक है, लेकिन उत्तेजना नहीं है, अगर बच्चे के अंदर कोई सीखने की ही नहीं होगा, मन नहीं होगा, तो बच्चा कहाँ से करेगा, तो लर्निंग नहीं हो पाएगी। नेक्स्ट आता है उच्च उत्तेजना और उच्च भय, तो जहाँ भय ज़्यादा है वो तो अपने आप ही कैंसिल हो जाते हैं। हाई फियर में बच्चा कभी नहीं बढ़ सकता, हाई फियर हो चाहे लो फियर हो, बच्चा नहीं बढ़ सकता है। तो इसका जो करेक्ट आंसर आता है वो है संतुलित उत्तेजना या कोई भय नहीं, मतलब moderate arousal and no fear, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट है। नेक्स्ट आता है individual differences in development of children can be attributed to, बच्चे के विकास के व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार प्रतिरोपित किया जा सकता है? तो इसका है ना अनुवांशिकता पर ना पर्यावरण पर, मतलब बच्चे का जो डेवलपमेंट होता है वो हेरिडिटी एंड एनवायरनमेंट दोनों की वजह से होता है। ना ही वो पूरा पूरा हेरिडिटी पे होता है और ना ही वो पूरा पूरा पर्यावरण पे, दोनों जो होता है एक ही सिक्के के दो पहलू होते हैं। तो बिना हेरिडिटी के भी बिना हेरिडिटी के भी डेवलपमेंट नहीं हो सकता और बिना पर्यावरण के भी बच्चे का डेवलपमेंट नहीं हो सकता, लेकिन इन दोनों का होना बहुत ज़रूरी है। तो interplay of heredity and environment ये हर बार क्वेश्चन आता है। केवल अनुवांशिकता पर ये भी नहीं है, केवल पर्यावरण पर, और ना अनुवांशिकता पर ना पर्यावरण पर, तो ये तो बिल्कुल भी नहीं है। तो सेकंड जो ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट आता है during a task Saina is talking to herself about ways she can proceed on the task. According to Lev Vygotsky's ideas on language and thought, this kind of private speech is a sign of. मतलब कि एक कार्य के दौरान साइना स्वयं से बात कर रही है कि वह कार्य पर किस प्रकार प्रगति कर सकती है। लेव वाइगोत्स्की के भाषा और चिंतन सोच के बारे में दिए गए विचारों के अनुसार इस तरह इस तरह का व्यक्तिगत वाक्य क्या दर्शाता है। जब वो बच्चा काम कर रहा है तो वो अपने आप को क्या कर रहा है, सेल्फ रेगुलेट कर रहा है। इसी ही प्राइवेट इसी प्राइवेट स्पीच को पियाजे ने ईगोसेंट्रिज्म कहा था, लेकिन उसने ये भी कहा था ईगोसेंट्रिज्म से बच्चे या ईगोसेंट्रिज्म का मतलब होता है बच्चे का बड़बड़ाना या खुद से बात करना, उससे उनका कोई भी लर्निंग नहीं होती है, उनका कोई विकास नहीं होता है, तो या बच्चा उससे कुछ नहीं सीखता है। पियाजे ने ये चीज़ कहा था, लेकिन सेम वही चीज़ वाइगोत्स्की ने कहा है कि बच्चे के बड़बड़ाने से ज्ञान का निर्माण होता है। तो उसने तो वो किस लिए करते हैं व्यक्तिगत वाक, वो होता है सेल्फ रेगुलेशन। इसका एक एग्जाम्पल देखते हैं। अक्सर क्लासरूम में देखा गया है, अगर हम CTET का भी एग्ज़ाम दे रहे होते हैं, बहुत सारे बच्चे थोड़ा ज़ोर से बोल के पढ़ रहे होते हैं क्वेश्चंस को। क्यों कर रहे होते हैं वो? क्योंकि वो सेल्फ रेगुलेट कर रहे होते हैं, उनका ध्यान इधर ना इधर उधर ना भटके, तो अपने आप को रेगुलेट कर रहे हैं, पूरा ध्यान उनका पेपर पे रहे इस वजह से। तो वो क्या होता है, सेल्फ रेगुलेशन। इसका आंसर ये है। नेक्स्ट करते हैं हम, Evaluation practices should aim at, मूल्यांकन पद्धति का लक्षण होना चाहिए कि मूल्यांकन क्यों हो रहा है। इसका है विद्यार्थियों की ज़रूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना, ये बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट आता है पुरस्कार वितरण हेतु उच्च अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों की पहचान करना, तो ये तो बिल्कुल गलत है। जो इसका फर्स्ट जो प्राइमरी जो फैक्टर है वो यही है कि विद्यार्थियों की ज़रूरतों एवं आवश्यकताओं की पहचान करना। नेक्स्ट आता है विद्यार्थियों को नामांकित करना। हमें लेबलिंग बिल्कुल नहीं करनी है बच्चे की, ये ये तो इंटेलिजेंट बच्चा है और ये तो फेलियर बच्चा है, हमें कभी इस तरीके से लेबल नहीं करना है बच्चों को।
तो ये बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट आता है segregation of student for ability based group. तो कहा है जहाँ जहाँ सेग्रीगेशन आ जाए वो चीज़ कट जाती है। कोई एजुकेशन में कोई सेग्रीगेशन नहीं होती कि कोई बच्चा इंटेलिजेंट है तो उनका अलग ग्रुप बना दिया, जो बच्चे फेलियर हैं उनका अलग ग्रुप बना दिया, ऐसे नहीं होना चाहिए। तो हमें सेग्रीगेशन नहीं करना है। तो फर्स्ट वाला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, विद्यार्थियों की ज़रूरतों का ध्यान रखा जाए और उनकी आवश्यकताओं की पहचान की जाए। नेक्स्ट आता है सेवनटीन्थ, एक गतिविधि के दौरान छात्रों को संघर्ष करते देख एक अध्यापिका बच्चों को संकेत और इशारा जैसे क्या, क्यों, कैसे प्रदान करने का फैसला लेती है। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार, सिद्धांत के अनुसार अध्यापिका की यह योजना क्या काम कर रही है? ठीक है, इंग्लिश में पढ़ते हैं। After observing that students struggling to proceed further for ongoing activity, बच्चा एक एक्टिविटी कर रहा है और बच्चा उसमें थोड़ा सा उलझ गया, उसको वो चीज़ नहीं आ रही है करनी, और टीचर ने उसको हल्की सी हेल्प दी, तो वो जो हेल्प है या वो क्यूज़ है वो लेव वाइगोत्स्की के अनुसार किस चीज़ को दर्शाते हैं, ये कहना है। तो ये है act of scaffold for learning. जो मेरी नेक्स्ट वीडियो आएगी वो वाइगोत्स्की के ऊपर आएगी और आपको ये सब चीज़ें देखने को मिलेगी। तो इसका आएगा act as scaffold of for learning, कि बच्चे को सहारा देना। स्कैफोल्ड का मतलब होता है हमें बच्चों को पूरा कंक्लूजन निकाल के नहीं देना है, हमें बच्चे को हल्का सा हिंट देना है और बच्चा उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेगा, या जो भी वो एक्टिविटी है उसको वो सॉल्व कर लेगा अगर बच्चे को हल्की सी हिंट मिल जाती है। तो स्कैफोल्ड का मतलब ही होता है सहारा देना। तो fourth option is right. Next आता है, एक खेल क्रिया के दौरान चोट लगने पर रोहन रोने लगा। यह देखकर उसके पिता ने कहा, लड़कियों की तरह व्यवहार ना करो, लड़के रोते नहीं हैं। पिता का यह कथन क्या कहलाता है? तो ये बच्चों में भेदभाव कर रहा है या इनका ये मानना है कि सिर्फ लड़कियां ही रोती हैं। तो इनकी जो सोच है वो रूढ़ी रूढ़िवादिता को जोर दे रही है, स्टीरियोटाइप पर जोर दे रही है। तो इन ऑप्शंस में से कौन सा सही है? रिड्यूस जेंडर बायस, तो ये तो हो नहीं सकता, रिड्यूस कहाँ से कर रहा है ये। नेक्स्ट आता है प्रमोट जेंडर इक्वालिटी, लैंगिक समानता को बढ़ावा देता है, तो ये भी बिल्कुल गलत है। रिफ्लेक्ट जेंडर स्टीरियोटाइप, लैंगिक रूढ़िवादिता को दर्शाता है। और नेक्स्ट आता है लैंगिक रूढ़िवादी को चुनौती देता है, तो इस इसका थर्ड ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है कि रिफ्लेक्ट कर रहा है वो किस चीज़ को, रूढ़िवादिता को, तो ये इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट करते हैं हम, एक प्रगतिशील कक्षा में, इन अ प्रोग्रेसिव एजुकेशन या इन अ प्रोग्रेसिव क्लासरूम क्या होना चाहिए, आगे का देखते हैं। ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करना चाहिए, Ample opportunity should be provided for construction of knowledge, ये बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट आता है विद्यार्थियों को अनेक अकादमिक अंकों के आधार पर नामांकित करना, तो लेबल हमें कहीं नहीं करना है। इंग्लिश में देखो, student should be labelled on the basis of their academic score, उनको लेबलिंग नहीं करना है कि ये इंटेलिजेंट है, ये फेलियर है, या इसके तो सिर्फ पासिंग मार्क्स आए हैं, तो हमें इस तरीके से लेबल नहीं करना है। A teacher should follow fixed curriculum, तो कोई फिक्स्ड करिकुलम नहीं होता है, ठीक है। अध्यापक को अटल पाठ्यक्रम का पालन करना चाहिए, तो ये बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट आता है the emphasize should be competition among student, तो कोई प्रतिस्पर्धा पर बल देना नहीं चाहिए बच्चों की, तो ऐसा कुछ नहीं होता है। तो सबसे फर्स्ट जो क्वेश्चन, फर्स्ट जो आंसर है वो ठीक है। तो हमने इसमें हमें पता चल गया कि बच्चों को लेबल नहीं करना है, कोई फिक्स्ड करिकुलम नहीं होता है, बच्चों को हमें आ, ये कह के नहीं बुलाना है कि ये तो अमीर फैमिली से है, ये गरीब फैमिली से है, हमें सबको इक्वल रखना है। तो ये सब चीज़ें हैं, और ये नहीं कहना है कि बच्चा ये तो नालायक है, तो ऐसा नहीं करना है हमें। तो ये इन अ प्रोग्रेसिव क्लासरूम हमें क्या करना है, ज्ञान की संरचना के लिए प्रचुर मौके प्रदान करने चाहिए, बच्चों को अपॉर्चुनिटीज़ देनी चाहिए ताकि वो अपनी नॉलेज को कंस्ट्रक्ट कर सकें। तो ये बेस्ट ऑप्शन है इसका फर्स्ट। नेक्स्ट आता है according to Lawrence Kohlberg theory, performing an act and doing something because other approves represent stage of morality. तो जो कोलबर्ग थे उन्होंने किसी कार्य को इसलिए करना क्योंकि दूसरे से स्वीकृति देते हैं, दूसरे के अकॉर्डिंग अपनी सोच का निर्माण करना, ये आता है कन्वेंशनल में आता है। नेक्स्ट आता है which of the following is correct in the context of socialization of children, मतलब बच्चों के समाजीकरण के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है। समक्षी समाजीकरण के प्राथमिक कारक हैं, परिवार समाजीकरण का एक द्वितीय कारक है। मतलब कि पीयर्स के लिए प्राइमरी जो सोर्स है वो सोशलाइजेशन है, फैमिली बाद में आती है। लेकिन फैमिली जो है सोशलाइजिंग की, जब कहते हैं ना एक छोटा बच्चा है सबसे पहले कांटेक्ट में आता है किसके, फैमिली के, उसके बाद दूसरा होता है स्कूल बच्चे का। तो इसमें ये पूछा गया, तो फर्स्ट एजेंट होता है बच्चे का, जब बच्चा जन्म लेता है तो वो सबसे पहले किन के आसपास आता है, तो अपनी फैमिली। तो पहला जो प्राइमरी एजेंट है सोशलाइजिंग का वो है फैमिली, और सेकंड है स्कूल, जहाँ पे बच्चा सोशलाइजेशन करता है। थर्ड ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है theory of multiple intelligence emphasize that, बहुबुद्धि का सिद्धांत जोर देता है कि मल्टीपल इंटेलिजेंस की थ्योरी गार्डनर ने दी थी और उसमें बहुत सारी इंटेलिजेंसी का, आठ इंटेलिजेंसी के बारे में बताया गया था।
तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं हैं, तो there are several forms of intelligence, तो ये बिल्कुल ठीक है। नेक्स्ट है बुद्धिमत्ता में कोई व्यक्तिगत विभिन्नता नहीं होती, तो ये बिल्कुल गलत है, होती है। नेक्स्ट है बुद्धि लब्धि केवल वस्तुनिष्ठ परीक्षणों द्वारा ही मापी जाती है, तो ये भी गलत है। नेक्स्ट है एक आयाम में बुद्धिमत्ता अन्य सभी आयामों में बुद्धिमत्ता निर्धारित करती है, तो ये भी गलत है। तो फर्स्ट आंसर आता है बुद्धिमत्ता की विभिन्न दशाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है pre operational stage in Jean Piaget's theory of cognitive development characterise. Jean पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में विकास का मुख्य गुण क्या होता है? तो क्या था प्री ऑपरेशनल स्टेज में? तो हमने हाइपोथेटिको डिडक्टिव थिंकिंग किस में पढ़ा था? ये पढ़ा था हमने फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में। नेक्स्ट है ability to conserve and seriate object कब आ जाता है बच्चे में? ये था कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज में। डेवलपमेंट ऑफ एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग ये भी था हमारा फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज में। और सेंट्रेशन इन थॉट, तो ये किस में था हमारा प्री ऑपरेशनल स्टेज में, तो ये था हमारा आंसर। नेक्स्ट आता है, बिल्कुल एज इट इज़ आया, अगर आपने अगर मेरी ये थ्योरी को अच्छे से देखा होगा तो ये क्वेश्चन आपका गलत नहीं हुआ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है विकास के संदर्भ में निम्न में से कौन सा कथन सही है? तो विकास केवल बाल्यावस्था के दौरान ही होता है, तो ये गलत है। विकास बहुआयामी होता है, ये करेक्ट है। विकास की दर सभी संस्कृतियों में सभी के लिए समान होती है, तो ये बिल्कुल गलत है। सबका अपना डिफरेंट डिफरेंट डेवलपमेंट का रेट होता है, अलग अलग विकास की दरें होती हैं। विकास केवल विद्यालय में होने वाले अधिगम से ही होता है, तो ये गलत है। तो सही आंसर है विकास बहुआयामी होता है। नेक्स्ट आता है लेव वाइगोत्स्की का सामाजिक सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य अधिगम प्रक्रियाओं में डैश के महत्व पर जोर देता है। Lev Vygotsky socio culture perspective of learning emphasizes importance of dash in the learning process. तो मोटिवेशन लेव वाइगोत्स्की की थ्योरी में कहीं भी नहीं है, इक्विलिब्रेशन भी कहीं नहीं है, ये पियाजे की थ्योरी में, एट्रीब्यूशन भी कहीं नहीं है। तो उसने उसकी जो लेव वाइगोत्स्की की जो थ्योरी है वो है ही सोशो कल्चरल, तो यहाँ पे क्या आएगा कल्चरल टूल्स, ये करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जीन पियाजे अपने संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत में संज्ञानात्मक संरचनाओं को डैश के रूप में वर्णित करते हैं। In his theory of cognitive development Jean Piaget explain cognitive structure in terms of, तो किस चीज़ में है? तो जोन ऑफ प्रॉक्सिमल डेवलपमेंट ये वाइगोत्स्की का है। साइकोलॉजिकल टूल्स इसका कहीं प्याजे ने यूज़ नहीं किया है। स्टिमुलस रिस्पॉन्स एसोसिएशन ये भी नहीं था। तो पियाजे के जो हमने बेसिक कॉन्सेप्ट किए थे उसमें हमने स्कीमा का रोल पढ़ा था, तो इसका आंसर स्कीमा है। नेक्स्ट है हमारा समावेशी कक्षा में डैश पर जोर होना चाहिए। An inclusive classroom emphasize emphasis should be on किस चीज़ पे? तो सबसे फर्स्ट है सामाजिक पहचान के आधार पर छात्रों के अलगाव।
तो सेग्रीगेशन हमें कहीं नहीं करना है, सेग्रीगेट बच्चों को कहीं नहीं करना है, तो ये गलत है। हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करना, ये ठीक है। नेक्स्ट आता है प्रदर्शन अभिमुखी लक्ष्य, परफॉर्मेंस ओरिएंटेड गोल, तो ये बिल्कुल गलत है। अनडिफरेंशियल अविभेदी समरूपी निर्देश, तो ये भी गलत है। हमें डिफरेंट इंस्ट्रक्शन भी दें तो हर बच्चे के सामर्थ्य को अधिकतम करने के लिए अवसर प्रदान करना, ये बिल्कुल सही है। नेक्स्ट आता है according to right of person according to right of person with disability act 2016 which of the following term inappropriate to use. तो छात्र जिसे शारीरिक, हम जो फिज़िकल डिसेबिलिटी वाले बच्चे होते हैं, जो हैंडीकैप्ड बच्चे होते हैं, उनको हम किस नाम से जानते हैं? तो छात्र जिसका अशक्त शरीर है, तो ये गलत है कहना। रिटार्डेड स्टूडेंट भी हम बच्चों को नहीं कहते हैं, हैंडीकैप्ड स्टूडेंट भी नहीं कहते हैं, तो हम कहते हैं स्टूडेंट विद फिजिकल डिसेबिलिटीज़, तो ये बिल्कुल सही है फर्स्ट आंसर। नेक्स्ट आता है sequence of development among children from birth to adolescence. अगर आपने ये भी पियाजे की थ्योरी में अगर पढ़ा होगा ढंग से तो आपका ये क्वेश्चन बिल्कुल ठीक हुआ होगा। इसमें इसने बोला है कि किस तरीके से बच्चे का जो विकास होता है बर्थ से एडोलेसेंस तक, तो वो हमें बताना है। तो पहले कॉन्क्रीट है, एब्स्ट्रैक्ट है, सेंसरी है, तो ये गलत है क्योंकि बच्चा सबसे पहले सेंसेस के थ्रू सीखता है, ऑब्जर्वेशन करता है, फिर करता है कॉन्क्रीट, चीज़ें उसके सामने होनी चाहिए तभी बच्चा अच्छे से समझ पाएगा, और फाइनल में है एब्स्ट्रैक्ट। तो फर्स्ट वाला था जिसमें कि हम सेंसरी मोटर स्टेज आती है फर्स्ट स्टेज, कॉन्क्रीट वाले में था concrete operational stage, and third था हमारा फॉर्मल ऑपरेशनल स्टेज जिसमें कि चीज़ें हमारे सामने ना हो उसके बाद भी बच्चा समझ जाता है। तो ये इसका करेक्ट आंसर है थर्ड। नेक्स्ट आता है एक प्रगतिशील कक्षा में व्यक्तिगत विभिन्नताओं को किस प्रकार देखा जाना चाहिए। योग्यता आधारित समूह बनाने का मापदंड है ये, तो ये तो गलत है। नेक्स्ट आता है अध्यापन अधिगम प्रक्रिया की परियोजना के लिए महत्वपूर्ण है, ये बिल्कुल ठीक है क्योंकि अगर बच्चा स्लो लर्नर है या फिर बच्चा इंटेलिजेंट है तो हमें अपनी जो चीज़ें हैं उसी तरीके से रखनी पड़ेगी क्लास में, उनके लिए अलग से प्लानिंग करनी पड़ेगी। तो सब बच्चों को ध्यान में रखते हुए एक टीचर प्लानिंग करता है। तो ये किस चीज़ के लिए इम्पॉर्टेंट है, टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के लिए ये इम्पॉर्टेंट है। Progressive classroom should be treated as important for planning of teaching learning process, ये करेक्ट आंसर है। तो ये था हमारा डिस्कशन पेपर का। नेक्स्ट हमारी जो वीडियो आएगी वो आएगी वाइगॉट्स्की की थ्योरी पर, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Okay, bye bye.